Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Pakistan versus West Indies first ODI match जो खेला जाएगा मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, स्मॉल लीग की क्या टीम रहने वाली है, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है। यहाँ पर सारे मैचेस जो है यहीं पर कवर होते हैं। एक्सचेंज 22 की पिक्स, कुबेरा की पिक्स सब यहीं पर आपको मिल जाती है। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, उसी के थ्रू जुड़िएगा। कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं वेन्यू की। सो मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा। सो यहाँ अभी तक जो है 24 मैचेस जो खेले गए हैं वनडे मैचेस, 12 टीम पहले करती हुई जीती और चेजिंग टीम ने ही 12 मैचेस जीते हैं। सो टॉस का बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है, 45 डिग्री सेल्सियस है। और यहाँ पर जो भी टीम है वो पहले बैटिंग करना चाहेगी और एक अच्छा रन स्कोर जो है वो पोस्ट करना चाहेगी। एवरेज जो फर्स्ट इनिंग स्कोर रहता है वो लगभग 240 के आसपास रहता है। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 250-260 रन जो है वो बन सकते हैं। और स्पिनर्स भी है ना वो गेम में आ सकते हैं, स्पेशली जो टीम पहले बॉलिंग कर रही है उसके, क्योंकि आफ्टरनून मैच है ये। तो यहाँ पर अच्छा खासा जो है स्पिनर्स को मदद मिल सकती है। सो वो भी जो टीम पहले बॉलिंग कर रही है उसकी, और फास्ट बॉलर्स को भी सेकेंड इनिंग में थोड़ी बहुत मदद मिल सकती है। सो एक न्यूट्रल ग्राउंड रहने वाला है। बात करते हैं पाकिस्तान की। सो यहाँ पर अब्दुल्ला शफीक जो है उन्हें डेब्यू करना चाहिए, सो वो ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे यहाँ पर इमाम उल हक के साथ या फिर फ़खर जमान के साथ। फिर बाबर आजम है, रिजवान है, मोहम्मद नवाज, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, हसन अली, हैरिस रौफ और शाहीन शाह अफरीदी आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। बात करते हैं वेस्ट इंडीज की। सो शाई होप ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। यहाँ मेयर्स के साथ टीम जो है लास्ट मैच जो नेदरलैंड के साथ मेयर्स को ओपन कराया था, उन्होंने बहुत तगड़ी इनिंग भी खेली थी। सो हाई चांसेस है मेयर को फिर से ओपन कराई जा सकती है। यहाँ पर ब्रुक्स है, बॉनर है, निकोलस पुरन है, ब्रेंडन किंग। यहाँ पर शेफर्ड की कल वापसी हो सकती है, जो शेफर्ड है और पोवल है, इन दोनों के वीजा के इशू थे जिसके चलते ये नेदरलैंड वाला मैच जो है और टूर जो है वो मिस कर गए थे, वहां नहीं खेले थे, तो सीधा जो है वो पाकिस्तान ही आ गए हैं। सो शेफर्ड और इवन पोवल को भी टीम मौका दे सकती है। एल्जारी जोसेफ है, हेडन वॉल्श हैं, अकील हुसैन और एंडरसन फिलिप जो है आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। इस मैच में विजन 11 पे गिव अवे होने वाला है। हर मैच में यहाँ पर बड़े मैच में गिव अवे करती है विजन 11। एंट्री फीस सबसे कम लेती है और गिव अवे सबसे ज़्यादा करती है। सो 20,000 का गिव अवे इस मैच में भी होने वाला है। सो एक्सचेंज यहाँ पर अगर आपके पास विजन 11 ऐप नहीं है सो जरूर डाउनलोड कर लेना, आपके पास होनी चाहिए। इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, FORTUNE REFER CODE है उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, बोनस भी मिल जाएगा। बात करते हैं पाकिस्तान की।
सो यहाँ पर देखो बैटिंग ऑर्डर जो है वो अभी कंफर्म नहीं रहेगा क्योंकि टीम जो है अब्दुल्ला शफीक को ओपन करा सकती है मेरे हिसाब से, और यहाँ पर फ़खर ज़मान और इमाम उल हक में से कोई एक, सो फ़खर ज़मान भी ओपन कर सकते हैं, या टीम के पास एक ऑप्शन ये भी है कि फ़खर ज़मान को सेकंड डाउन खिला लें और बाबर आजम को वन डाउन कर लें, ये भी एक ऑप्शन बन जाता है। सो यहाँ पर जो टॉप 3 रहेंगे ना पाकिस्तान के वो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के पास ना बहुत ज़्यादा ऐसा अटैक नहीं है कि जो बहुत ज़्यादा ट्रबल कर सकता है। बॉलर्स अच्छे हैं, लेकिन अगर आप देखो पाकिस्तान के पास जो है स्टार्टिंग में ही अफरीदी हैं, हसन अली हैं, रौफ हैं, ये खिलाड़ी हैं जो विकेट्स अप फ्रंट भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ के पास उतना अच्छा पेस अटैक अभी नहीं है। सो इस चीज़ का ध्यान थोड़ा रख के चलना है। सो फ़खर ज़मान ओपन करते हैं, सो काफ़ी अच्छी चॉइस बन जाते हैं, लेकिन अगर मिडिल ऑर्डर में खेल रहे हैं सो आप फिर उनसे बेटर जो है आप ओपनर के साथ प्रेफरेंस रख सकते हैं। अब्दुल्ला शफीक की बात करें, ग्रैंड लीग में ज़रूर कैप्टन ट्राई कर लेना, डेब्यू करने वाले हैं, लेकिन ये प्लेयर काफ़ी अच्छा है, पीएसएल में भी अच्छा खेले थे, टेस्ट में भी अच्छा खेले हैं। सो इस प्लेयर में टैलेंट है जो लंबी इनिंग्स खेल सकता है। सो ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट कैप्टन चॉइस कल के मैच में जो है अब्दुल्ला शफीक बन जाती है, और स्मॉल लीग में भी आपके लिए डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएगी, काफ़ी कम लोग ट्राई करेंगे, लेकिन प्लेयर में टैलेंट काफ़ी ज़्यादा है। इमाम उल हक की बात करें तो रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, वनडे में 54 का एवरेज है जो काफ़ी अच्छा है। ओपन या वन डाउन करेंगे सो दोनों ही केस में इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बन जाते हैं। बाबर आजम की बात करें, बाबर आजम जो है मेजोरिटी लोगों के कैप्टन वाइस कैप्टन होने वाले हैं, लेकिन अगर जो है टीम चेज कर रही है और यहाँ पर बाबर आजम जो है सेकंड डाउन बैटिंग कर रहे हैं, सो उस केस में आप कैप्टन की जगह इन्हें वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, ऐसा किया जा सकता है क्योंकि टॉप ऑर्डर अच्छा कर सकता है पाकिस्तान का, ध्यान रखना है। लेकिन बाबर आजम जो है स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की सेफ चॉइस बन जाते हैं। मोहम्मद रिजवान है, काफ़ी लोग इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करेंगे क्योंकि बाबर आजम और रिजवान को हमेशा ओपन करते हुए लोगों ने देखा है, लेकिन यहाँ पर रिजवान जो है मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, सो थर्ड डाउन बैटिंग करेंगे। सो अगर टीम पहले बैटिंग करती है तो रिजवान काफ़ी अच्छी पिक है, आपकी टीम में होने चाहिए, लेकिन अगर चेस कर रही है और रिजवान थर्ड डाउन बैटिंग कर रहे हैं सो उस केस में आप रिस्क लेकर ड्रॉप करके भी चल सकते हो, क्योंकि उतनी हो सकता है उतनी बैटिंग ना आए, लेकिन विकेट कीपिंग का भी एडवांटेज है, सो उस बेसिस पर इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। लेकिन मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं सो चेजिंग में कैप्टन वाइस कैप्टन ना करना, लेकिन अगर टीम पहले बैटिंग कर रही है सो उस केस में अगर करना चाहते हो सो किया जा सकता है। इफ्तिखार अहमद जो है वो खेल सकते हैं, अच्छा प्लेयर है, लेकिन मैं ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। बात करते हैं मोहम्मद नवाज की। मोहम्मद नवाज जो है ये अच्छे खिलाड़ी हैं, अच्छा ऑलराउंडर है और इनको मदद भी मिल सकती है विकेट से। जिस तरीके से अकील हुसैन है दूसरी टीम पे वेस्ट इंडीज़ के पास, उसी तरीके से नवाज इधर की साइड है और नवाज अच्छा कर सकते हैं, तो एक आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। शादाब खान की वापसी हो रही है ओडीआई में, सो यहाँ पर एक अच्छी पिक रहेगी। स्पिन करते हैं, फील्डर कमाल के हैं, प्लस आपको बैटिंग भी लोअर ऑर्डर में करके दे देते हैं, सो एक आपके लिए अच्छी पिक बन जाती है। ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। हसन अली जब चलते हैं तो 2-3 विकेट निकाल के जाते हैं, प्लस ये लोअर ऑर्डर में हिटिंग भी करके दे देते हैं, सो एक आपके लिए अच्छी पिक बन जाएगी। हैरिस रॉफ को अगर ट्राई करना है सो टीम अगर पहले बॉलिंग कर रही है सो हैरिस रॉफ डेथ में, क्योंकि बॉलिंग विकेट ज़्यादा निकालते हैं, सो यहाँ पर डेथ में अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है उस केस में कंसीडर कर सकते हो। सेकंड इनिंग में चाहो तो ड्रॉप किए जा सकते हैं क्योंकि और भी काफ़ी अच्छे बॉलर है। शाहीन शाह अफरीदी चाहे बैटिंग फर्स्ट हो चाहे सेकंड हो, दोनों ही केस में इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और कैप्टन वाइस कैप्टन भी स्मॉल लीग में कर सकते हैं। वेस्ट इंडीज की बात करें, अगर बात करें डेथ बॉलर्स की सो हैरिस रॉफ होंगे और यहाँ पर जो है हसन अली और अफरीदी में से। और इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें फ़खर जमान है, इमाम उल हक, बाबर आजम, रिजवान, शादाब खान, हसन अली, अफरीदी और हैरिस रॉफ टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। वेस्ट इंडीज़ की तरफ से बात करें तो शाई होप ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। रिसेंट फॉर्म अच्छी रही है और प्लेयर काफ़ी अच्छा है, प्लस ओपन करते हैं और विकेट कीपिंग कर रहे हैं, सो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाती है स्मॉल लीग में, कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। वो बात अलग है कि पाकिस्तान के पास बॉलिंग भी अटैक भी काफी अच्छा है, बट स्टिल एक अच्छे प्लेयर है जिसको आप बैक कर सकते हो। काइल मेयर्स जो हैं ओपन कर रहे हैं, लास्ट मैच में अच्छी नहीं खेली थी, प्लस बॉलिंग करते हैं, सो भाई एक अच्छी चॉइस बन जाएगी स्मॉल लीग में आपकी टीम में होने चाहिए। प्लस आप अगर रिस्क ले रहे हो या कुछ अलग ट्राई करना चाहते हो तो आप इनके साथ वाइस कैप्टन भी जा सकते हैं। शमारा ब्रुक्स और यहाँ पर शाई होप, ये दोनों टीम के अगर बेस्ट बैट्समैन पूछे जाएं रिसेंट टाइम में तो ब्रुक्स और होप जो है वो बेस्ट बैट्समैन रहे हैं। सो ब्रुक्स एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है टीम के लिए, लगातार इनकी परफॉर्मेंस मोस्टली अच्छी रही है, 45 का एवरेज है जो कि काफ़ी अच्छा है, सो एक आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल पिक बन जाएंगे। बोनर को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, इस प्लेयर में टैलेंट काफी ज्यादा है, अच्छा कर सकता है, प्लस बॉलिंग भी करवा रहे हैं और यहाँ पर बॉलिंग से विकेट्स एक आधा विकेट निकाल दे और 30-40 रन भी बना दे, सो काफी अच्छे पॉइंट्स दे सकता है। सो काफी अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में तो ऐसा नॉर्मल प्लेयर जरूर ही ट्राई कर लेना है। निकोलस पूरन की रिसेंट फॉर्म ज्यादा अच्छी नहीं है, नेदरलैंड के अगेंस्ट भी अच्छी इनिंग्स नहीं खेली थी, प्लस विकेट कीपिंग भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन लेना चाहते हो सो बिल्कुल ले सकते हो क्योंकि नाम बड़ा है और जब चलते हैं सो बड़ी इनिंग्स खेल सकते हैं, लेकिन इतना इजी नहीं होगा पाकिस्तान में भी रन करना, ध्यान रखना है। बात करते हैं ब्रेंडन किंग की। सो ब्रेंडन किंग जो है पोवल वाले पोजीशन पर खेल रहे थे, तो टीम चाहे तो पोवल को भी ला सकती है, लेकिन ब्रेंडन किंग ने अच्छा किया है यहाँ पर मिडिल ऑर्डर में आके, यूजुअली ओपन करते हैं लेकिन मिडिल ऑर्डर में खिला रही थी टीम और इन्होंने अच्छा किया है। सो अगर टीम पहले बैटिंग करती है सो ब्रेंडन किंग को ट्राई किया जा सकता है। यहाँ पर कार्तिक जो है वो खेल रहे थे शेफर्ड की जगह और ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही है। ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में नहीं, लेकिन अगर शेफर्ड खेलते हैं तो वो आपके लिए एक अच्छी चॉइस बन सकती है स्मॉल लीग के लिए। सिलेक्शन कम होगा लेकिन ये एक अच्छा ऑलराउंडर है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकता है और ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। एल्जारी जोसेफ टीम के मेन फास्ट बॉलर जो है वो एल्जारी जोसेफ है। सो अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है तो एल्जारी जोसेफ को आप अपनी टीम में रख सकते हो। हेडन वॉल्श एक जो है ट्रम्प कार्ड साबित हो सकता है अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है, क्योंकि स्पिन बॉलर है, अच्छा कर लेता है, फील्डर अच्छा है और लोअर ऑर्डर में बैटिंग करके दे सकता है। सो बुरी पिक नहीं है, चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। अकील हुसैन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है और टीम में होना चाहिए, लगातार अच्छी परफॉर्मेंस करी है नीदरलैंड में भी, सो यहाँ पर जो है अच्छा कर सकते हैं पाकिस्तान में। सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और टीम में आपके होने चाहिए। एंडरसन फिलिप्स की बात करें सो ये इनका ना डोमेस्टिक सीजन काफ़ी अच्छा रहा था, इवन दो नीदरलैंड के अगेंस्ट ज़्यादा विकेट नहीं निकाले, लेकिन ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर सकते हो क्योंकि ओवर इनसे पूरे ही कराए जाएंगे और बॉलर इनका डोमेस्टिक सीजन जो है वो अच्छा रहा था, सो उस बेसिस पर ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें सो जोसेफ हैं यहाँ पर फिलिप और मायर्स में से, और बात करें इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की सो होप है, काइल मायर्स हैं, ब्रुक्स हैं, पुरन है, निकोलस पुरन और जोसेफ जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, सो जो कॉमन कैप्टन होगा वो होगा बाबर आजम, रिजवान भी काफी लोग करेंगे, शाई होप, अफरीदी और काइल मायर्स के साथ भी आप जा सकते हैं। बात करते हैं grand league captain vice captain की, शफीक और यहाँ पर इमाम उल हक का कॉम्बिनेशन अच्छा हो सकता है ग्रैंड लीग में, सो इनको एक साथ ट्राई कर सकते हो। शादाब खान है और यहाँ पर हसन अली, इनके साथ भी कैप्टन वाइस कैप्टन जा सकते हो। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास तीन ऑप्शन है, रिजवान है, शाई होप है, निकोलस पुरन है, तीनों ही कमाल के खिलाड़ी हैं। और यहाँ पर रिजवान और जो शाई होप हैं इनको विकेट कीपिंग का एडवांटेज है। सो शाई होप को तो मैं लेकर चलूंगा क्योंकि ओपन कर रहे हैं प्लस विकेट कीपिंग, सो मेरी टीम में आ जाते हैं। रिजवान का जैसा मैंने बताया कि ओपन नहीं करेंगे, मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे। सो अगर टीम पहले बैटिंग कर रही है सो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, लेकिन अगर टीम चेज कर रही है तो उस केस में अगर आप रिस्क लेना चाहते हो सो ड्रॉप कर सकते हो, इस चीज़ का ध्यान रखना है। निकोलस पुरन को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं रहा है। बैटिंग सेक्शन से जिसको मैं लेकर चल रहा हूं वो है इमाम उल हक और यहाँ पर बाबर आजम, दोनों को मैंने अपनी टीम में रखा है। यहाँ पर ब्रुक्स एक काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, यहाँ पर ब्रेंडन किंग है जो मिडिल ऑर्डर बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे इनका लास्ट सीरीज गई थी, तो किंग के साथ भी जा सकते हैं। ब्रुक्स काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पर बोनर का सिलेक्शन है 5%, लेकिन ये खिलाड़ी अच्छा है, बॉलिंग भी आपको करके दे देगा, तो एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकती है। मैंने यहाँ पर अब्दुल्ला शफीक जिसका सिलेक्शन 1% है उनको अपनी टीम में अभी के लिए रखा है। यहाँ पर फ़खर ज़मान है, अगर ओपन करते हैं तो फ़खर ज़मान को टीम में रखा जाएगा, लेकिन अगर मिडिल ऑर्डर में टीम खिलाती है तो उस केस में मैं इनको नहीं लूंगा। सो ये डिपेंड करेगा टॉस टाइम पे। सो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, सो जुड़ जाना है। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, सो काइल मेयर्स को मैंने अपनी टीम में रखा है, यहाँ पर मैंने शादाब खान को भी रखा है। यहाँ पर शेफर्ड खेलते हैं सो मेरी टीम में रहेंगे, अच्छा खिलाड़ी है, आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकता है। खुशदिल है, खेलते हैं सो एक अच्छी पिक बन सकती है क्योंकि बॉलिंग अच्छी करते हैं। यहाँ नवाज की जगह टीम चाहे तो खिला सकती है खुशदिल को, और लोअर ऑर्डर में अच्छी बैटिंग भी कर सकते हैं, सो खुशदिल भी एक अच्छी पिक बन सकते हैं। मोहम्मद नवाज खेलते हैं सो वो एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। सो अभी के लिए यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में आ जाते हैं। सो बॉलिंग सेक्शन में जो मैं लेकर चल रहा हूँ यहाँ पर शाहीन अफरीदी मैंने रखे हैं, यहाँ पर रखे हैं मैंने अकील हुसैन, इन दोनों को मैंने अपनी टीम में रखा है। यहाँ पर हैरिस रॉफ और हसन अली, आप दोनों के साथ जा सकते हैं। मैंने यहाँ पर हसन अली के साथ गया हूँ और लास्ट पिक अभी के लिए मैंने एल्जारी जोसेफ को रखा है। सो ये बन जाती है अपनी स्मॉल लीग की टीम। इसमें 1 से 2 चेंज होने वाले हैं डिपेंडिंग अपॉन टॉस। स्पेशली यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ का अगर एक बॉलर ड्रॉप करके हम ब्रुक्स को रख सकते हैं या शेफर्ड को रख सकते हैं जोसेफ को ड्रॉप करके, और यहाँ पर फ़खर जमान को ले सकते हैं। सो 1 से 2 चेंज होने वाले हैं इस टीम में। सो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो जुड़ जाना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं। सो मैंने अभी के लिए अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करती है सो बाबर आजम को कैप्टन मैं करने वाला हूं। सो बाबर आजम को कैप्टन किया है और वाइस कैप्टन जो है मैंने यहां पर शाहीन अफरीदी को रखा है। और ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर रिजवान है, होप है, इनके साथ भी आप जा सकते हैं और काइल मेयर्स भी एक डिफरेंशियल वाइस कैप्टन बन सकते हैं। सो ये बन जाती है स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं ग्रैंड लीग की। सो 2 टीम्स जो है मैंने क्रिएट करी हैं। सो टीम नंबर 1 की बात करें सो शफीक को कैप्टन किया और बाबर आजम को वाइस कैप्टन। इस टीम में हमने बोनर को भी रखा है और यहाँ पर काइल मेयर्स और शेफर्ड को अगर नहीं होते तो शेफर्ड की जगह चेंज कर सकते हैं, तो उस केस में हम ब्रुक्स को यहाँ पर ले सकते हैं। तो ये बन जाती है ग्रैंड लीग की टीम। और टीम 2 की बात करें तो इसमें इमाम उल हक को हमने कैप्टन किया है और वाइस कैप्टन जो है हमने शादाब खान को रखा है। यहाँ पर मोहम्मद नवाज को भी अपनी टीम में रखा हुआ है। सो ये बन जाती है टीम 2। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स भी क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कल के मैच में बेस्ट कैप्टन चॉइस कौन होने वाली है, कमेंट करके जरूर बताना। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.